नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ 8564880530,9696066089,7523864455 यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या WhatsApp कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
दोस्तों तो अभी यूनाइटेड नेशन के ह्यूमैनिटेरियन चीफ मार्टिन ग्रिफिथ नाम है उनका, उन्होंने एक स्टेटमेंट देते हुए ये कहा कि 4.4 बिलियन की ग्लोबल असिस्टेंस प्रोवाइड कराने की ज़रूरत है Afghanistan को इस साल 2022 में। 4.4 बिलियन की ग्लोबल असिस्टेंस अगर ये नहीं किया गया तो अगले साल में भी Afghanistan दुनिया के वजूद में नहीं रहेगा। आज के समय में जिस तरीके की कंडीशन Afghanistan में है, वहाँ की लगभग आधी पॉपुलेशन बिना खाए अपनी रातें गुजार देती है। तो कहीं ऐसा ना हो कि आने वाले समय में एक साल के ही अंदर Afghanistan का कोई वजूद ही न रहे, वो एक देश ही न रह, न रह पाए। आपको पता है एक देश बनता है वहाँ के लोगों के द्वारा। इस वीडियो में हम बात करेंगे Afghanistan के बारे में, क्या कंडीशन है उसकी, किस तरीके की प्रॉब्लम वो आज के समय में फेस कर रहा है। कुछ स्टैटिक पोर्शन भी देखेंगे Afghanistan के बारे में और ये भी देखेंगे कि इंडिया का क्या रिस्पॉन्स है Afghanistan को लेके, प्रेजेंट की इंडियन पॉलिसी क्या है, किस तरीके से हेल्प कर रहा है इंडिया Afghanistan को। आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले मैं उस न्यूज़पेपर का आर्टिकल कटआउट दिखाता हूँ जिसमें UN ने अर्ज किया था ग्लोबल लेवल पे। UN ने कहा UN seeks record 4.4 billion in aid for Afghanistan future. 4.4 billion aid ये जो मांगा है ये ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस के लिए मांगा है, यानी कि वहाँ पे जो खाने की सप्लाई है, मेडिकल सप्लाई है, जो वाटर सप्लाई वहाँ पे नहीं है, मरुस्थलीय एरिया है, तो इन सब सहायताओं को प्रोवाइड कराने में वहाँ के लोगों को ये 4.4 बिलियन डॉलर का फाइनेंशियल असिस्टेंस की डिमांड कर रही है UN, जो देश के विकसित देश हैं या विकासशील देश हैं, इंडिया जैसे देश, उनसे। ये मैं आपको बताऊं, दुनिया का अभी तक का दिया गया सबसे बड़ा फाइनेंशियल असिस्टेंस होगा किसी भी कंट्री को UN के द्वारा। इसके पहले 4.4 बिलियन के आसपास किसी को डॉलर पे नहीं किए गए हैं एज अ फाइनेंशियल असिस्टेंस, आर्थिक सहायता के रूप में किसी देश को। Afghanistan के बारे में कुछ देख लेते हैं। Afghanistan का कैपिटल है काबुल, आपको पता होगा। वहाँ की करेंसी का नाम है अफगान अफगानी। 1919 में इसको आज़ादी मिली थी ब्रिटिश एम्पायर से।
वर्ल्ड के वर्ल्ड का लार्जेस्ट बुद्धा जिसको तालिबान ने तोड़ दिया था, वो Afghanistan में ही था। Afghanistan के किस रीजन में था, आप ये मुझे बताएँगे। 2001 में इसको तालिबान ने तोड़ दिया था, डिस्ट्रॉय कर दिया था। वहाँ पे जो लैंग्वेज बोली जाती है वो पश्तो है एक, और एक ये दरी लैंग्वेज है, दरी पर्शियन लैंग्वेज है, और पश्तो वहाँ की रीजनल लैंग्वेज है जो वहाँ के कबीले के आदिवासी वगैरह बोलते हैं। ये Afghanistan का मैप है, आप देख सकते हैं ये काबुल है जो पाकिस्तान के बॉर्डर के काफ़ी करीब है। ये सेंट्रल हाईलैंड है जो कि पहाड़ी इलाका है, ये पूरा हिंदुकुश का पार्ट है, हिंदुकुश पर्वत श्रृंखला जो है। फिर उसके बाद यहाँ पे दस्ते मार्गो एक डेजर्ट है, खास डेजर्ट है, कांधार रीजन ये है। ये इंपॉर्टेंट है आपके exam perspective point of view से। ये मज़ार शरीफ एक टूरिस्ट प्लेस है, ये काफ़ी न्यूज़ में रहता है। ये देख रहे हैं ये रिवर जो है अमू दरिया, ये कहाँ से निकलती है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। ये बॉर्डर क्रिएट करती है between Afghanistan, Uzbekistan and Tajikistan. आप एक क्वेश्चन का आंसर मुझे दीजिए, दस्ते कावीर और दस्ते लुट, ये दो करके डेजर्ट हैं, ये किस कंट्री में है? ये फिजिकल पॉलिटिकल मैप है Afghanistan का, और इसमें आप ये बॉर्डर देख सकते हैं। ये तजिकिस्तान से बॉर्डर शेयर करता है, इंडिया से बॉर्डर शेयर करता है, पाक पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर से, ये पाकिस्तान से तो करता है, ये ईरान से भी करता है, और तुर्कमेनिस्तान से भी ये अपना बॉर्डर शेयर करता है। अब प्रॉब्लम्स की बात करते हैं। देखिए प्रॉब्लम्स के बारे में मैं क्या बताऊँ, आपको पता होगा जब से तालिबान ने टेक ओवर किया है वहाँ की क्या कंडीशन थी। वहाँ से लोग भाग रहे थे, तालिबान ने जब टेक ओवर किया था एरोप्लेन में जगह नहीं थी, लोग एरोप्लेन के ऊपर लटक लटक के जा रहे थे, कितने लोगों की गिरने से मौत हो गई। इस ये कंडीशन अभी वहाँ पे ऐसी है कि 70 से 80 परसेंट लोग जो डिस्प्लेस हुए थे, जो बाहर गए थे जब तालिबान ने टेक ओवर कर लिया था, उसके बाद वो कुछ मैक्सिमम परसेंटेज में लोग वापस आ गए। लेकिन जब वापस आए तो वहाँ पे एक क्राइसिस आ गई, वो है जॉब और अंडर एम्प्लॉयमेंट की। वहाँ पे जॉब ही नहीं है और एम्प्लॉयमेंट ही नहीं है, हेल्थ केयर की सुविधा नहीं है, एजुकेशन का लेवल आप वहाँ पे जान ही रहे हैं पहले से कितना ख़राब था वहाँ के, और तालिबान के टेक ओवर करने के बाद कैसी कंडीशन हो गई है। डेढ़ करोड़ लोग, करीब डेढ़ डेढ़ करोड़ लोग वहाँ पे आज के समय में फूड सिक्योर इनसिक्योरिटी फेस कर रहे हैं, सीवियर फूड इनसिक्योरिटी, मतलब कि वहाँ पे डेढ़ करोड़ लोगों को खाने के लिए खाद्य पदार्थ भी अवेलेबल नहीं है। वुमेन की कंडीशन वहाँ पे काफ़ी ख़राब है। एक स्टोरी में आप अगर आप आपको बताऊँ तो पिछले साल मैंने एक न्यूज़ आर्टिकल पढ़ा था जिसमें लिखा हुआ था एक बंगलुरु की वुमेन थी जो Afghanistan से आई हुई थी और यहाँ पे एजुकेशन ले रही थी। उसने जब तालिबान ने टेक ओवर कर लिया Afghanistan को तो उसने अपने पेरेंट्स को लेटर लिखा था और उस लेटर में उसने कहा था कि उसकी जो भी फ़ोटोज़ हैं उसको जला दिया जाए, उसको डिस्ट्रॉय कर दिया जाए, क्योंकि उसने जो भी फ़ोटोज़ खिंचाई थी उसमें वो बिना बुरके की थी और उसको ये डर था कि अगर तालिबान ने वो चीज़ देख लिया, क्योंकि उस समय वो तालिबान वाले क्या कर रहे थे, घर घर जाके सर्च कर रहे थे लोगों को, तो जब वो देख लेंगे तो ये बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो उनके पेरेंट्स को प्रताड़ित करेंगे या हो सकता है उनको मार भी दें। तो ये तो कंडीशन है वहाँ पे वुमेंस और गर्ल्स की।
अब इंडिया का क्या रिएक्शन है Afghanistan को लेके? देखिए, इंडिया लगातार ट्राई कर रहा है कि वहाँ पे फाइनेंशियल असिस्टेंस भेजी जाए, चाहे वो पैसे के रूप में या सामान के रूप में किसी तरीके से भेजी जाए। इसके बाद इसको लेके इंडिया ने पाकिस्तान से बात भी करी थी कि पाकिस्तान से होते हुए अपने ट्रक्स को पास करेंगे, Afghanistan में लैंड कराएंगे, उसमें इसमें खाना वगैरह, वीट वगैरह हम भेजेंगे। लेकिन इस इनिशियली तो पाकिस्तान ने मना कर दिया, बाद में वो बोलने लगे कि ठीक है आप भेज सकते हैं, लेकिन आपके जो ट्रक है वो हमारे बॉर्डर पे आके रुक जाएंगे, इंडिया और पाकिस्तान बॉर्डर पे, फिर वहाँ से हमारे लोग उस ट्रक को कैरी करके Afghanistan में डिलीवर करेंगे। तो वो चीज़ें इंडिया को अच्छी नहीं लगी, क्योंकि उसमें बहुत सी इन करप्शन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा थे। अब कौन देखने जा रहा है कि पाकिस्तान अपने जो कंट्री है, अपने देश में उस फूड आइटम्स का क्या करता है। वो हो सकता है उसमें उस जो भी आइटम्स वगैरह इंडिया यहाँ से भेज रहा है उसमें अडल्ट्रेशन कर दें, मिलावट कर दें, या फिर वो उसको पूरी तरीके से पाकिस्तान Afghanistan में डिलीवर करे ही ना। तो इंडिया को संशय था Afghanistan पाकिस्तान के इंटेंशंस पे, इसलिए उसने वो बात नहीं मानी। फिर अल्टीमेटली इंडिया ने ट्राई किया कि वो किसी तरीके से एयर रूट के थ्रू एरोप्लेन से कुछ सामान वगैरह डिलीवर करे, तो उसने वीट भेजे थे, काफ़ी कंसाइनमेंट भेजे थे वीट वगैरह के, लेकिन वो काफ़ी कॉस्टली पड़ रहा था। तो उसके बाद इंडिया ने ईरान से भी बात करी कि जो हमारा चाबहार पोर्ट डेवलप हो रहा है वहाँ पे, उसके थ्रू हम किसी तरीके से Afghanistan को हेल्प कर सके। तो इसको लेके अभी कुछ दिन पहले Afghanistan ईरान का रिएक्शन आया था कि वो इंडिया को अलाउ कर देंगे कि वो चाबहार पोर्ट का यूज़ करे टू प्रोवाइड फाइनेंशियल असिस्टेंस और any type of assistance to Afghanistan. तो इसके बारे में भी बात चल रही है, आगे जो भी डेवलपमेंट होगी उसको लेके मैं ज़रूर वीडियो बनाऊंगा। हालांकि Afghanistan की कंडीशन अभी बहुत ख़राब है और दिन प्रतिदिन ख़राब होते जा रही है। अगर कोई बड़ी कंट्री, कोई डेवलप्ड कंट्री या इंडिया चाइना जैसी कंट्री ने इंटरवीन नहीं किया तो आने वाले समय में एक बहुत ही बड़ा ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस देखने को हमें मिल सकता है। तो इस वीडियो को आप देख रहे थे studyforcivilservices पर। मेरा नाम है Nitesh Singh, I am signing off, thank you.